नमस्कार मित्रों, मैं pt.akhilshukla, जय महाकाल आयुर्वेद। मेरा मोबाइल नंबर है 91658 23800। यही मेरा व्हाट्सएप नंबर है और यही मेरा पेटीएम नंबर है। देखो मित्रों, कोरोना से हम गुजर चुके हैं। अब ये फिर सीज़न आ रहा है सर्दी जुकाम खांसी का। तो पानी में भीगने के बाद वैसे भी हमारा इम्यून सिस्टम कोरोना के बाद से कमज़ोर हो चुका है। थोड़ा सा भी भीग रहे हैं लोग तो सर्दी जुकाम खांसी लंग्स का इन्फेक्शन हो रहा है, सांस लेने में तकलीफ़ हो रही है। उसके लिए हमने एक नई औषधि बनाई है जो पहले भी हम बनाते आए थे, पर उसमें हमने थोड़ा सा परिवर्तन कर दिया है। अमृत गव्य तो देते ही हम साथ में, जो लंग्स के इन्फेक्शन को ठीक करता है, अमृत गव्य के साथ में ये चूर्ण भी देते हैं। ये चूर्ण है हमारा, आप जैसा जानते हैं, अड़ूसा। अड़ूसा का पंचांग लिया जाता है, रुद्रवंती का पंचांग लिया जाता है और आपका द्रोण पुष्पी लाल, द्रोण पुष्पी लाल का जड़ का पाउडर लिया जाता है। और ये रुद्रवंती का क्षार है। रुद्रवंती को जला के उसको पानी में घोल के क्षार बनाते हैं, क्योंकि अब दमा तेज़ी से पकड़ता है तो जल्दी से अच्छा होने के लिए हम उसको क्षार बनाते हैं। और ये है अपामार्ग की क्षार। अपामार्ग एक पेड़ होता है, बड़ा बहुत ही पौधा होता है और बहुत उगता है बरसात में, उसका क्षार है ये। ये PARAD VIGYAN में भी बहुत काम आता है। इसमें अपामार्ग की जड़ भी है। इस तरह से नाना प्रकार की औषधियाँ को इकट्ठा करके और एक ये इस प्रकार से दमा का चूर्ण बनाते हैं। बहुत पुराने समय से हमारा दमा का चूर्ण और ये अमृत गव्य जा रहा है। तो ये लंग्स को, जिनको नज़ला हो गया हो, जुकाम हो गया हो, दिमाग में जुकाम हो, सर्दी हमेशा बनी रहती हो, नाक बहती रहती हो, खा बलगम हमेशा आता रहता हो, एक उम्र के बाद से आना शुरू हो जाता, खास करके जो बीड़ी सिगरेट का सेवन करते हैं उनको लंग्स कमज़ोर हो जाते हैं और फिर धीरे-धीरे लंग्स में इन्फेक्शन हो जाता है और लंग्स मोटे हो जाते हैं, उसमें कफ जम जाता है। तो ये चूर्ण जो है कफ को निकालेगा और ये अमृत गव्य जो है इन्फेक्शन को ठीक करेगा। तो आपको सांस और दमा की बीमारी बिल्कुल जड़ मूल से अच्छी हो जाती है। ऐसा लोग बोलते हैं कि दमा का रोग दमा के दम के दम निकलने के साथ ही जाता है, ऐसा नहीं है। मैंने हज़ारों लोगों को ठीक किया है और बहुत पुरातन काल से ये दवा हमारी बनती चली आ रही है। तो इसमें मैंने अब थोड़ा सा क्षार का प्रयोग किया है।
दोनों प्रकार के क्षार इसमें लिए हैं और इसमें दम जड़ी, दम बूटी, दम जड़ी इसमें डाली गई पंचांग दम जड़ी का। तो बहुत जल्दी दमा अच्छा होता है। वैसे उम्र ज़्यादा हो तो थोड़ा समय लगता है, पर कम उम्र के लोग हैं तो उनके लिए जल्दी से अच्छा हो जाता है। जैसा श्वास ही जीवन है मित्रों, अगर श्वास नहीं लेंगे तो ऑक्सीजन फिर शरीर में कम जाती है, फिर घबराहट होती है, फिर बेचैनी होती है और फिर धीरे धीरे इन्फेक्शन बढ़ता चला जा रहा है। जैसा कि आजकल आप देख रहे हैं लंग्स के रोग बहुत ज़्यादा हो रहे हैं लोगों को। जो जिनको कोरोना हुआ था वैसे ही उनके लंग्स कमज़ोर हो गए हैं। तो ये लंग्स के मजबूती के लिए बहुत अच्छी औषधि है। इसमें थोड़ा खान पान का प्रयोग कम, मतलब चावल नहीं खाना, खटाई अचार नहीं खाने का परहेज है। और बाकी अगर इसको नहीं है दमा तो भी अगर हम इसको ले लें तो कफ तो जमा रहते ही है सबके। कफ, वात और पित्त तीन ही मूल आधार हैं आयुर्वेद के, और जिसमें कफ तो बढ़ता ही है। तो उम्र के साथ साथ कफ बढ़ता है क्योंकि खून की चाल कमज़ोर हो जाती है, खून की गर्मी, शरीर में गर्मी कम हो जाती है और ठंड और शीत ऋतु में हम ज़्यादा घूमते नहीं हैं तो हमारे शरीर में कफ जम जाता है और वही कफ जब अधिक मात्रा में हो जाता तो जाएगा कहाँ, फिर वो खून में घुलता है और फिर वो कोलेस्ट्रॉल बनता है और हार्ट में जाके जमा होता है और हार्ट अटैक आता है। तो ये बहुत बढ़िया औषधि है मित्रों, हम बहुत पुरातन काल से इसका प्रयोग करते चले आ रहे हैं। तो इसको देख लीजिए, हमारा मोबाइल नंबर है nine one six five eight two three eight double zero. जय महाकाल। आयुर्वेद जिस किसी को भी चाहिए तो मैंने अपना मोबाइल नंबर डाल दिया। अभी से हम बरसात से ही अगर इसका प्रयोग करते रहें तो हमारा ठंड का सीज़न आराम से गुजरता है, नहीं तो फिर ठंड में जब बहुत ज़्यादा कफ बढ़ जाता है तो फिर ठीक करने में परेशानी आती है। तो नमस्कार मित्रों, मैं पंडित अखिल शुक्ल, जय महाकाल आयुर्वेद।